दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज का वीडियो कुछ अलग सा वीडियो है। देखो जो construction का काम करते हैं या जो घर बनाना चाह रहे हैं अपना, मेनली ये गांव में होता है, जो आज मैं बताऊंगा वो बहुत बेसिक चीज़ है। जो Civil Engineer है उनको भी ये पता होनी चाहिए, जो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं कि मतलब हम construction का एज ए कॉन्ट्रैक्टर काम करेंगे, उनके लिए भी आज मैं बताऊंगा कि Hatch Beam क्या होते हैं और Flat Beam क्या आते हैं, क्यों हम इन्हें प्रोवाइड करते हैं, कैसे हम इन्हें प्रोवाइड करते हैं और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान देनी है और आप कैसे इसको सस्ते वे से प्रोवाइड कर सकते हो। पहले मैं बात करूंगा, सबसे पहले Hatch Beam होते क्या हैं। सामने आप देख रहे हो, जो ये सामने बीम आपको देख रहे हैं, मतलब एक स्टील बांधा हुआ है बीम के आकार में, ये हमारे होते हैं Hatch Beam या Flat Beam बोल लो इनको। इनकी कोई लटक नहीं होती है। एक इनको आप नाम दे दोगे कंसील्ड बीम भी बोल सकते हैं, लेकिन कंसील्ड बीम एक अलग चीज़ आ गई, ये आ गए हमारे Hatch Beam और या Flat Beam. इसको हम प्रोवाइड इसलिए करते हैं, क्या होता है जब हमारे पुराने घर थे जो लोड बेरिंग स्ट्रक्चर थे, जिनमें ना कोई कॉलम दिए थे ना बीम दिए थे, सिंपल फ्लैट स्लैब दी हुई थी जैसे आप सामने देख रहे हो। उसमें क्या करते हैं, हमें नेक्स्ट स्टोरी बनानी है, अगली मंजिल उसमें तैयार करनी है, लेकिन उसमें ना तो नीचे कॉलम है ना तो बीम है, और आप चाहते हो कि ना हमें अभी कॉलम भी प्रोवाइड नहीं करने, क्योंकि दो स्टोरी तक आप लोड बेरिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो, सिर्फ मतलब दीवारों पे अपना घर बना सकते हो। लेकिन उसमें भी आपको ध्यान देना है, उसमें आपको देने पड़ेंगे Hatch Beam बोल रहे हो या Flat Beam. देखो जो नीचे वाली दीवारें होंगे उसके ऊपर तो हमारा जो प्लान बनेगा या नक्शा बनेगा घर का वो सेम तो नहीं बनेगा, लेकिन उसको लोड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए नीचे तो कुछ होना चाहिए। फ्लैट स्लैब है ना कॉलम है नीचे, तो उस पर कैसे हम ऊपर घर बना सकते हैं, ठीक है। वो एक क्वेश्चन है, मेरे को काफ़ी टाइम पूछा भी गया है, और ये एक अच्छा आइडिया है, एक अच्छा तरीका है जिससे लोड भी डिस्ट्रीब्यूट होता है Hatch Beam प्रोवाइड करके। क्या करना है, जो आपका प्लान हो, जैसा प्लान है उस हिसाब से मार्किंग कर लो। पहले सामने आप देख रहे हो जैसे हम मार्किंग कर रहे हैं कि हमारे यहाँ यहाँ हमारा दीवार आएगी। Hatch Beam वहीं दिया जाता है जहाँ जहाँ दीवार आनी हो, ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आपने स्लैब डाली होगी उसमें स्टील होगा और नीचे दीवारें हैं ही हैं, नौ इंच की हैं, पाँच इंच की हैं, लेकिन दीवारें हैं, तो आपको वहाँ Hatch Beam प्रोवाइड करना है जहाँ आपकी दीवार होगी। और Hatch Beam की हाइट कितनी रहेगी, डेप्थ कितनी रहेगी उसकी, ज़्यादा कुछ ज़्यादा डेप्थ नहीं रहेगी उसकी, पाँच इंच से छः इंच उसकी डेप्थ रहती है। और उसकी विड्थ कितनी होती है, नौ इंच। जितने की आपकी दीवार होगी उतने का ही आपको Hatch Beam उसमें प्रोवाइड करना है। करना एक तरीका ये है, पूरे मतलब जहाँ जहाँ आपका आएगा, मतलब जहाँ जहाँ दीवार आने वाली है, जैसे एक मार्किंग हो रही है, वहाँ वहाँ आपको Hatch Beam पहले ड्रॉ कर लेना है। एक बार मार्किंग कर ली, उसका लेआउट कर लिया, उसके बाद जैसे मैंने बताया था पैसे कैसे बचाओगे इसमें। देखो क्या करो, जो ब्रिक वहाँ अवेलेबल होंगी, क्योंकि शटरिंग करने से कॉस्टली हो सकता है, ब्रिक लगा देनी है साइड साइड पे, जैसे जैसे आपका आएगा ठीक है, जब ये हो जाए उसके बाद क्या करना है, थोड़ी हाकिंग कर लिया, मतलब थोड़ा जो सरफेस है उसको रफ मान लो। जैसे मैंने देख रहे हो आप सामने निशान मारे हुए हैं, ये क्या है, बॉन्ड के लिए। उसके बाद उसमें स्टील प्रोवाइड कर देना है। और इसमें जो आपको स्टील प्रोवाइड करना है, बारह एम एम का स्टील प्रोवाइड करो, कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बॉटम में दो नग दे दो बारह के, टॉप में दो नग बारह का दे दो। और जो रिंग या स्टीरअप है उसका स्पेसिंग रखो कम से कम, मतलब छः इंच से ज़्यादा उसका स्पेसिंग मत रखो। ये हो गया एक बार। और ये ध्यान रखना, ये हमेशा कंटिन्यूस होने चाहिए, मतलब तोड़ तोड़ के मत करना। जहाँ अगर ज़रूरत नहीं है, आ रहा है, कंटिन्यूस कर दो, लेकिन तोड़ तोड़ के उसको नहीं करना होता है। जब एक बार ये हो गया, मतलब आपने स्टील वगैरह बांध दिया, उसके बाद इसमें थोड़ा नीरू से नीचे कर लो। उसके बाद आपको इसको कंक्रीट कर देना है। और जो कंक्रीट इसको यूज़ करना है वो मिनिमम एम थर्टी ग्रेड का कंक्रीट इसमें यूज़ करना ही करना है। मतलब आपके एक एम क्यूब के माल में आठ बोरी सीमेंट होना ही होना चाहिए, क्योंकि इसमें थोड़ी स्ट्रेंथ नीड है, क्योंकि सब लोड जो भी दीवारें इसके ऊपर बनेंगी सब इस पर आने वाली हैं। और सात दिन इसको क्यूरिंग करना है लगातार, आपको पानी इसमें आपको मारते रहना है कि एक बार स्ट्रेंथ पकड़े, और सात दिन के बाद ही इसके ऊपर आपको ब्रिक वर्क स्टार्ट करना है। ध्यान रखना, मतलब जैसे आपका पहले दिन खत्म हो, दूसरे दिन इस पर ब्रिक वर्क नहीं करना है। ये था प्रोसेस Hatch Beam को प्रोवाइड करने का। हमेशा ध्यान देना, कभी भी बिना Hatch Beam के ऊपर की स्टोरी नहीं बनाना। अगर कॉलम वगैरह है, बीम दिया है, फिर आप जो करना है जैसे प्रोसेस रहता है वैसे करते हैं। उसके बाद ऐसे दीवारें आएंगी, और जो Hatch Beam की छः इंच होगा उसमें कैंकरा वैंकरा डाल के उसको प्रॉपर फ्लोरिंग उसमें कर दी जाती है। गाइस अगर वीडियो पसंद आई होगी ज़रूर लाइक करना, और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। आपको ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस देते रहूँगा। कुछ आपकी डिमांड है तो आप कमेंट करो, वैसी वीडियो मैं आपके लिए ज़रूर लाऊंगा। Thank you guys.